ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। कि वीडियो धनु यानी कि Sagittarius के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि वीडियो है आने वाले सप्ताह यानी कि 6 से 12 मई 2024 के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह धनु के लिए? मेरा साप्ताहिक राशिफल चंद्रमा की स्थिति पर आधारित होता है। चंद्रमा सबसे तेज़ भागते हैं नवग्रहों में से, आ, सवा दो से ढाई दिन में राशि बदल लेते हैं। तो बहुत स्वाभाविक है कि जब इतना तेज़ चलेंगे तो पूरे हफ्ते में अलग अलग भावों में जाएंगे, अलग अलग राशियों में जाएंगे, अलग अलग ग्रहों के साथ युति योग दृष्टि संबंध बनाएंगे। तो इन सब चीज़ों का क्या प्रभाव आपके जीवन पर पड़ सकता है, यही आधार रहता है इस राशिफल का। चंद्रमा मन के कारक हैं और जिस भाव में जाते हैं उसको एक्टिवेट कर देते हैं, इसीलिए डे टू डे एक्टिविटीज़ पर चंद्रमा का प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए साप्ताहिक राशिफल की महत्वता और बढ़ जाती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि धनु है, दोनों ही गाइडेंस के लिए अवश्य इस राशिफल को देख सकते हैं। टेक्निकली अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। जहां से आपको ज़्यादा रिजल्ट मिलते हैं, जहां से आपको ज़्यादा रिलेटेबल फील करते हैं, वहां से देखिए। मेरा व्यक्तिगत मानना है कि लग्न राशि सटीकता के और वास्तविकता के बहुत पास होती है, तो वहाँ से ऑब्जर्व कीजिए। नहीं पता तो चंद्र राशि से भी देख सकते हैं। अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते टेक्निकली, यानी कि अगर आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि धनु है, अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। तो शुरुआत करते हैं इस अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल का। चंद्रमा छः मई साढ़े पाँच बजे शाम के आपके पंचम भाव में आ जाएंगे और आठ मई शाम के सात बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का पंचम में आना यूं तो बहुत बुरा नहीं होता, लेकिन पहली चीज़ चंद्र चंद्रमा आपके अष्टमेश हैं, तो अष्टमेश होने के नाते जब पंचम में आएंगे तो ओवर थिंकिंग करवाएंगे, सेल्फ डाउट करवाएंगे, इनसिक्योरिटीज़ बढ़ाएंगे। अब ये एकमात्र चीज़ नहीं है जो चंद्रमा को तंग कर रही है। यहाँ पर सूर्य चंद्रमा साथ में है तो ये बना अमावस्या योग, और शनि की दृष्टि भी है, यानी कि बना विष योग, और ये पंचम भाव में है सब कुछ, यानी कि ओवर थिंकिंग की तो सीमा ही पार कर जाएंगे। एंग्जाइटी की प्रॉब्लम धनु वालों को बहुत होती है, बहुत बार बता चुका हूँ मैं। तो ये वो टाइम है जब एंग्जाइटी भी अलग लेवल पर जाएगी, अनिश्चितता भी अलग लेवल पर जाएगी, सेल्फ डाउट बहुत रहेगा, ओवर थिंकिंग वो भी नेगेटिव साइड पे। क्यों? क्योंकि शनि की दृष्टि है। ओवर थिंकिंग अलग चीज़ होती है कि हाँ व्यक्ति बहुत सोच रहा है, लेकिन जब वो नकारात्मक स्वरूप ले लेती है तो खतरनाक होती है। तो यहाँ पर हफ्ते का शुरुआती भाग मानसिक रूप से बहुत कष्टकारी आपके लिए दिख रहा है। अब क्योंकि ये सब कुछ दसवें से अष्टम में हो रहा है, यानी कि कार्य क्षेत्र में भी बाधाएं आएंगी, कार्य क्षेत्र में भी मानसिक उलझने आएंगी, कार्य क्षेत्र में स्ट्रेस पड़ेगा। तो थोड़ा सा ध्यान अपना हफ्ते के शुरुआती भाग में दीजिएगा। बहुत कुछ एक साथ हो रहा है, इसीलिए चिंताएं थोड़ी बढ़ेंगी। चंद्रमा यहाँ पर चर राशि में है और जब चंद्रमा चर राशि में होते हैं जैसे मेष, मेष राशि में, तो व्यक्ति वैसे ही बहुत उसका जो मानसिक सोचने की क्षमता होती है बहुत तेज़ हो जाती है। तो यहाँ पर क्योंकि चंद्रमा पर काफ़ी प्रभाव है नकारात्मक वाला, इसलिए जितना अपने ऊपर संयम रखेंगे, अपने आप को नियमित और पेशेंस के साथ आगे बढ़ा सकते हैं, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। नवमांश कुंडली कह रही है कि चीज़ें आपके हिसाब से नहीं जाएंगी, आ, कोई छोटी मोटी कोई बुरी न्यूज़ भी आ सकती है जिसको आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। दशमांश कुंडली कार्य क्षेत्र में शब्दों का उपयोग बहुत केयरफुली कीजिएगा और गलतियों की जो प्रबलता है वो बढ़ती हुई दिख रही है, ज़्यादा गलतियां हो सकती हैं आपसे। बिजनेस में ठीक ठाक है, लेकिन अगर पार्टनर्स वाला बिजनेस है लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, इवन बाकी लोगों से भी, सप्लायर से, इवन अपने आपके जो क्लाइंट्स हैं उनसे भी लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ठीक है, बस ये कहूँगा कि आ, थोड़ा सा स्थिरता पर काम कीजिए। ऐसा लग रहा है कि आप थोड़ा सा ओवर पावरिंग करने की कोशिश कर रहे हैं और कभी कभी हमें लगता नहीं जब हम खुद ओवर पावर करते हैं। वैवाहिक जीवन ओवर एक्साइटमेंट के कारण दिक्कत होगी। स्टूडेंट्स अच्छा समय है, लेकिन जो स्टूडेंट्स घर से दूर रहते हैं होम सिकनेस बहुत रहेगा। सेहत के अनुसार पेट के रोग, ओवर थिंकिंग, एंग्जाइटी और हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका लग्न बलि है, ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। लग्न का बलि होना यानी कि जो प्रॉब्लम्स तो आएंगी, लेकिन लग्न का बलि होना यानी कि उनसे निकलने की क्षमता भी भरपूर मात्रा में रहेगी। चंद्रमा सा आठ तारीख को रात के सात बजे या शाम के सात बजे आपके छठे भाव में आ जाएंगे और दस तारीख रात के दस तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का छठे भाव में आना बहुत बुरा नहीं होता, बहुत अच्छा भी नहीं होता। अच्छी चीज़ ये होती है कि कार्य आगे बढ़ते हैं, ये उपचय स्थान है और यहाँ पर चंद्रमा उच्च के हो गए, ये भी अच्छा है। शनि वृषभ राशि में आए जो स्थिरता देती है, लक्ष्मी के लिए अच्छी होती है, तो कोई रुका हुआ पैसा था वो वापस आ सकता है। और अच्छी चीज़ है गुरु के साथ आ गए। गुरु क्या है? लग्नेश है, अपने आप में गुरु है। तो यहाँ पर लीगल कार्यों में चीज़ें आगे बढ़ेंगी, कोई ऑफिशियल कार्य टकरा था आगे बढ़ेगा चीज़ें, पैसा हुआ रुका हुआ तो वापस आ सकता है, लेकिन व्यर्थ की चिंताएं बढ़ती है। खैर जैसा प्रभाव हफ्ते के शुरुआती भाग में था उससे तो कंपैरेटिवली बहुत कम रहेगा, लेकिन हाँ यहाँ पर व्यर्थ की चिंताएं बढ़ेंगी। गुरु भी है साथ में जो लग्नेश हैं, और चंद्रमा ने आकर उनको और एक्टिवेट कर दिया, यानी कि छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को बहुत बड़ा आकार दे देंगे। जो प्रॉब्लम है भी नहीं उसको भी प्रॉब्लम में कन्वर्ट कर लेंगे अपनी सोच के कारण, अपनी आ, जो आपका फ्रस्ट्रेशन है लेवल उसके बढ़ने के कारण। तो यहाँ पर ध्यान ये दीजिएगा कि किसी भी एक चीज़ में बहुत ज़्यादा डीप तक आपको नहीं जाना अपने सोच के मामले में, अदरवाइज ये समय थोड़ा सा आगे लेके जाएगा। नवांश कुंडली बता रही है कार्य क्षेत्र में कुछ अच्छा हो सकता है, कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है, स्पेशली करियर के हिसाब से ये मैं कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर अच्छा कुछ होता हुआ दिख रहा है या फिर कोई रुका हुआ पैसा आ सकता है। दशमांश कुंडली, करियर में आगे बढ़ने के बहुत मौके मिलेंगे, प्लानिंग के बहुत मौके मिलेंगे। बिजनेस के हिसाब से स्ट्रेस थोड़ा रहेगा, खर्चे थोड़े बढ़ेंगे। आ, ऐसा लग रहा है कि प्लानिंग अभी पूरी नहीं है कि जिस भी चीज़ को लेकर कर रहे हैं तो उस प्लानिंग की पूर्णता पर काम करना है। लव लाइफ के लिए अच्छा समय नहीं है, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, नेगेटिविटी आ सकती है, तू तू मैं मैं हो सकती है और आपके पार्टनर की तबीयत भी बिगड़ सकती है। वैवाहिक जीवन फिर भी थोड़ा ठीक ठाक दिख रहा है, एक दूसरे को समझ पाएंगे, अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। स्टूडेंट्स प्लानिंग के लिए बहुत अच्छा टाइम है, कोई एग्जाम आदि है वो भी अच्छा रहेगा, लेकिन अपने फ्यूचर प्लानिंग के लिए यहाँ पे आपको कुछ मौके मिल सकते हैं। सेहत के अनुसार पेट के रोग, इन्फ्लेमेशन, लिवर के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका धन स्थान बली है तो धन के रूप में जैसा मैंने कहा पैसा भी आएगा, अटका पैसा भी आपके पास आ सकता है वापस। दस तारीख रात के दस बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके सप्तम भाव में, मिथुन में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। बुध का भी इस दिन राशि परिवर्तन हो जाएगा और वो आपके नवम पंचम भाव में आ जाएंगे। चंद्रमा का सप्तम में आना बहुत हद तक ठीक होता है, न्यूट्रल वैसे कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर जब चंद्रमा आते हैं तो थोड़ा सा क्रिएटिविटी लाते हैं, लेकिन आपके लिए अष्टमेश हैं और जब अष्टमेश यहाँ पर आएंगे और लग्न को देखेंगे तो फिर पुनः थोड़ी सी अनिश्चितता बढ़ेगी। जैसा मैंने कहा जो हफ्ते का शुरुआती भाग था उसके कंपैरिजन में तो कुछ भी बुरा नहीं होगा उतना, लेकिन अष्टमेश हमेशा अनिश्चितता देते हैं और सप्तम में आए तो थोड़ा सा आपके मन में डाउट्स क्रिएट करना शुरू कर देंगे। अचानक से कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। मैरिड लाइफ पर थोड़ा सा बुरा प्रभाव पड़ सकता है, इसलिए थोड़ा सा कॉशियस रहिएगा, थोड़ा सा स्थिरता रखिएगा। ट्रस्ट इश्यूज आ सकते हैं, बिजनेस में पैसा आ सकता है लेकिन नुकसान भी आपका होगा। तो ये समय आपके जीवन में थोड़ा सा उथल पुथल, मानसिक और ओवरऑल यहाँ पे स्टेबिलिटी एक्सपेक्ट मत कीजिएगा कि ये हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए स्टेबिलिटी वाला जाएगा, नहीं, वैसा नहीं होगा। मंगल की दृष्टि पड़ी है चौथी, चंद्रमंगल योग बन रहा है। बिजनेस करते हैं जो लोग, पैसा बहुत आएगा। मंगल बारहवें घर के स्वामी है, विदेश से पैसा आएगा। पंचमेश है मंगल, आइडियाज बढ़ेंगे। लक्ष्मी स्थान के स्वामी है, केंद्र में बैठे चंद्रमा पर प्रभाव डाल रहे हैं, यानी कि आइडियाज अपने बिजनेस को और वैसे भी अपने जीवन को आगे बढ़ाने के उच्च कोटि के आपको आने वाले हैं। वैसे भी धनु वाले आइडियाज़ में तो उनकी कमी नहीं होती, बृहस्पति प्रधान होते हैं, तो प्लानिंग और आइडियाज़ तो उनके पास कभी कम नहीं होते। नवांश कुंडली बता रही है over thinking, over analysing, over expectation, ये तीनों ही ओवर आपको तंग करेंगे। जहाँ तक दशमांश कुंडली की बात है, कार्य क्षेत्र में एक स्थिरता आ सकती है, लेकिन अपनी तरफ से कोई कार्य डिले मत कीजिएगा, वरना वो कार्य बहुत लंबा लटक सकता है, अटक सकता है। बिजनेस में बहुत शुभ टाइम है ये, भले ही आपके खर्चे थोड़े बढ़े लेकिन पैसा बहुत आएगा। लेकिन सबसे अच्छी चीज़ है कोई ऐसा काम मिल सकता है जो बड़े स्तर पर आपके बिजनेस को आगे लेकर जाएगा। लव लाइफ गाइडेंस की आवश्यकता थोड़ी दिख रही है। ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं एक असमानता आ जाती है बार बार और उसके कारण प्रॉब्लम बढ़ती है। वैवाहिक जीवन बहुत काम करने की आवश्यकता होगी इस इस टाइम पर। पैसे के मामले को लेकर बहुत बड़ी बहस हो सकती है। मैं ये कहूँगा कि अगर एक फाइनेंशियल डिस्कशन नहीं होती आप दोनों के बीच में तो बहुत गलत बात है। आज के टाइम में जो पति पत्नी फाइनेंशियल बैठ के महीने में एक बार फाइनेंसेस डिस्कस नहीं करते, बहुत गलत चीज़ है। अगर हाँ अगर आप आपके पास अंधा पैसा है वो तो अलग चीज़ है फिर, लेकिन अगर एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ मनी है कि दोनों कमा रहे हैं, हाँ इतना पैसा आता है और बैठ के फिर भी एक फाइनेंशियल डिस्कशन पति पत्नी नहीं करते घर के लिए, वो आवश्यक करनी चाहिए, क्योंकि मुझे लग रहा है कि फाइनेंशियल मैटर्स को लेकर यहाँ पर थोड़ी कहासुनी बहस हो सकती है। स्टूडेंट्स थोड़ा सा उदासीनतापूर्ण समय रहेगा। इवन अगर कोई एग्ज़ाम भी आपका होता है, थोड़ा सा मेंटली इमोशनल डिस्टर्ब्ड आप रहेंगे, उसका थोड़ा सा नेगेटिव प्रभाव पड़ सकता है। सेहत के अनुसार हार्मोनल प्रॉब्लम, जिनको किडनी या गॉल ब्लैडर का कोई दिक्कत है, परेशानी बढ़ेगी। इन्फेक्शन के बहुत ज़्यादा चांसेस है, ईएनटी के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है। यात्रा के योग हफ्ते के अंतिम भाग में अचानक से आपके लिए बन सकते हैं। उपाय की जहां तक बात है, महादेव का दूध से अभिषेक कर कर ओम विश्व रूपाय नमः मंत्र का 27 बार जाप कीजिएगा। आशा करता हूँ वीडियो काम आएगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगली वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए ओम नमः।